नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. बीते दिनों एयर इंडिया को खरीदने के बाद टाटा ग्रुप ने देश की इस सबसे प्रतिष्ठित एयरलाइंस की जिम्मेदारी संभालने के लिए टाटा ने नए सीईओ को भी खोज लिया है। TataSons ने तुर्किश एयरलाइंस के पूर्व चेयरमैन इल्कर अइसी को एयर इंडिया का नया MD और CEO बनाया। इल्कर अइसी 1 अप्रैल 2022 से एयरलाइंस की जिम्मेदारी संभाल लेंगे। इससे पहले टाटा ग्रुप ने औपचारिक रूप से 27 जनवरी को एयर इंडिया का नियंत्रण संभाला था। कंपनी की बोर्ड मीटिंग में सोमवार को यह फैसला किया गया। इस मीटिंग में TataSons के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन भी शामिल हुए थे। बोर्ड के विचार विमर्श के बाद एयर इंडिया के सीईओ और MD के रूप में आईसी की नियुक्ति को मंजूरी दी गई। लेकिन इससे पहले इल्कर आयसी का नाम कभी सुर्खियों में नहीं रहा, लिहाजा बेहद कम लोग ही उनकी शख्सियत से वाकिफ हैं। इस वीडियो में हम आपको इल्कर आयसी के बारे में बताने जा रहे हैं। इल्कर आयसी तुर्की के बिजनेसमैन हैं। उनका जन्म 1971 में इस्तांबुल में हुआ था। वो बिलकेंट यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस और लोक प्रशासन विभाग के छात्र रह चुके हैं। आईसी उन्नीस सौ चौरानवे में तुर्की के वर्तमान राष्ट्रपति एर्दोआन के सलाहकार भी थे। इसके अलावा उन्होंने 2015 से लेकर 2022 तक तुर्की एयरलाइंस के अध्यक्ष के रूप में भी काम किया था। इल्कर आयसी ने इस्तांबुल महानगर पालिका में भी कई पदों पर काम किया है। उन्होंने 2005 से लेकर 2011 तक कई बीमा कंपनियों के सीईओ के रूप में भी काम किया है। जनवरी 2011 में उन्हें तुर्की के प्रधान मंत्रालय निवेश सहायता और संवर्धन एजेंसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति मिली थी। एयर इंडिया का सीईओ बनाए जाने के बाद इल्कर आयसी ने कहा कि मैं आइकॉनिक एयरलाइंस को लीड करने और टाटा ग्रुप से जुड़ने के लिए काफी खुश हूं। हम एयर इंडिया की मजबूत विरासत का इस्तेमाल करेंगे और दुनिया में इसे बेस्ट एयरलाइंस बनाने की कोशिश करेंगे। सालों से नुकसान झेल रही एयर इंडिया की एक खराब छवि बन चुकी है कि ये देरी से चलती है और साथ ही खराब सेवा भी देती है। मौजूदा वक्त में भारतीय एयरलाइंस का करीब सत्तावन फीसदी मार्केट शेयर इंडिगो के पास है। ऐसे में कंपटीशन से निपटने के लिए आईसी को टाटा ग्रुप के साथ मिलकर फिर से नई स्ट्रेटेजी बनानी होगी। एयर इंडिया के सामने सबसे बड़ी चुनौती ग्रुप के लिए एक नया विजन, मिशन और स्ट्रेटेजी बनाने की है। आईसी के सामने चुनौती यह भी रहेगी कि वो एयर इंडिया के घाटे को खत्म करने में टाटा ग्रुप की मदद करें ताकि भविष्य में एयर इंडिया से टाटा ग्रुप को फायदा हो सके। एयर इंडिया में 2012 में करीब 27,000 कर्मचारी कार्यरत थे, जिनकी संख्या अब घटकर 13,500 के करीब पहुंच गई है। एयर इंडिया के नए सर्वे सर्वा इल्कर आयसी के सामने इस एयरलाइंस को उबारने की बेहद मुश्किल चुनौती है। तो हमारी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए NewsroomPost. नमस्कार।